नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम Jyotish zra hat ke बात कन्या राशि की करेंगे। कन्या राशि वालों के लिए 2021 क्या उनसे छीनने जा रहा है, क्या उनसे लेने जा रहा है, कन्या राशि वालों को 2021 में किन-किन अवसरों पर सावधान रहना है। कन्या राशि के लिए हमने अलग से एक वीडियो भी डाला था कि कन्या राशि वालों के लिए बिकॉज ऑफ जुपिटर यह वर्ष 2021 व्यक्तिगत तौर पर बहुत अच्छा नहीं रहेगा। कन्या राशि आपकी है या कन्या लग्न है, दोनों में सबसे पहले अगर देखिए कि क्या छीनेगा तो बताएंगे हम। एक विशेष जानकारी आपको दे दें कि जनवरी महीने में अगर आप हमसे मुलाकात करते हैं अपनी कुंडली दिखाने के लिए, तो जनवरी महीने में एक विशेष तोहफा हम आपके लिए देंगे। जब आप हमसे मुलाकात करेंगे तो हम आपको अपनी तरफ से आपके प्रश्नों के उत्तर के साथ-साथ अपनी तरफ से जनवरी से लेकर दिसंबर 2021 तक क्या विशेष उपाय महीने के हिसाब से करना है, पूरे महीने में क्या विशेष मिल सकता है, इसकी जानकारी हम आपको प्रदान करेंगे। तो फिलहाल तो 3 और 4 जनवरी को हम चंडीगढ़ में हैं, 11 जनवरी को गोरखपुर और उसके बाद पटना, रांची, अ, हर जगह हर शहर में आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। कलकत्ता में मिल सकते हैं आप हमसे। तो इन शहरों में अगर आप मिलना चाहते हैं तो ज़रूर मिलें, लखनऊ में भी, बॉम्बे में भी, क्योंकि अगर आप मिलते हैं तो आपको एडिशनल इतना मिल जाएगा कि 2021 में दोबारा आपको हमसे मिलने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो विलंब ना करिए, 99102 91850 पर आप व्हाट्सअप करिए और पूरी जानकारी आप प्राप्त करिए। चलिए शुरुआत करते हैं, अब बताते हैं आपको 2021 कन्या राशि वालों से क्या-क्या छीन सकता है। सबसे पहली चीज़ जो कन्या राशि वालों से 2021 छीनेगा वह चतुर्थ और सप्तम भाव से संबंधित समस्त सुख है। माता, मकान, वाहन, पत्नी, पार्टनरशिप, पति, पार्टनरशिप, बच्चों के द्वारा पंचम से तृतीय पड़ने के कारण बच्चों से भी संबंधित तमाम चिंताएं। तो इन इन क्षेत्रों से 2021 आपको परेशान करेगा। इन इन क्षेत्रों में 2021 आपको परेशान करेगा अगर आपकी राशि कन्या है, अगर आपका लग्न कन्या है। मैं दोनों को सम्यक रूप से जोड़ के बता रहा हूं। एक से तन, एक से मन, चंद्रमा से मन, लग्न से तन, दोनों का प्रभाव हमारे जीवन में होता है। तो दोनों कनेक्ट किया करिए, एक पक्ष मत देखिए, दोनों पक्ष देखिए आप, आपको दोनों पक्षों से विशेष लाभ मिलेगा, विशेष फायदा मिलेगा। समझने वाली बात है आपकी। तो मकान छीन सकता है, वाहन छीन सकता है, माँ का सुख छीन सकता है, प्रसिद्धि प्रभावित कर सकता है 2021 अगर आपकी राशि कन्या है, अगर आपका लग्न कन्या है तो इन इन क्षेत्रों से संबंधित आपको परेशानियाँ और तनाव देगा। धन के मामले में देखें तो धनेश आपका धन भाव का स्वामी शुक्र है, जो कि आपकी कुंडली में थर्ड हाउस में बैठा है और केतु के साथ बैठा है। तो ये स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं दिखाई देती। इस स्थिति का भी बहुत विशेष लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। यहाँ से भी कुछ तमाम परेशानियाँ आपको झेलनी पड़ सकती हैं। आपको बहुत सावधानी के साथ कदम बढ़ाना होगा। परेशानियाँ कुछ विशेष रूप से आपके जीवन में आ सकती हैं। अगर आप संभल गए तो सब कुछ आपका संभल जाएगा। स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों में अगर देखा जाए तो पेट और आँख को लेकर के आपको बहुत तनाव झेलने को मिलेगा। द्वितीयेश शुक्र, आँख का कारक शुक्र केतु के साथ राहु से दृष्ट अवस्था में होने के वजह से कुछ दिक्कत तो परमानेंट रूप से करेगा ही, ये होना है। तो कन्या राशि, कन्या लग्न वालों के लिए इन इन स्थानों पर समस्याएँ गंभीर रूप ले रही हैं, गंभीरता के साथ परेशान कर रहा है। सोच समझ करके बड़े फैसले लेने होंगे। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है, अगर आपका लग्न कन्या है, जिससे इन चीज़ों से संबंधित कुछ छीने ना। अच्छा, नौकरी के मामले में देखा जाए तो बुध की स्थिति बहुत अच्छी है, सूर्य के साथ दशमेश होकर के, लग्नेश होकर के, राशि होकर के धनु राशि में बैठे हैं, तो यहाँ पर मामला बैलेंस्ड रहेगा, कोई विशेष दिक्कत नहीं आएगी। मतलब इन क्षेत्रों में आपको परेशानी का सामना नहीं करना है, मजबूती के साथ आप कदम बढ़ाएंगे। उपाय क्या करना चाहिए आपको, प्रयोग क्या करना है जिससे आपको आने वाली समस्याओं का हल निकल आए। प्रयोग के तौर पर आपको बस एक चीज़ पर विशेष ध्यान देना है। हर प्रातः ओम गंग गणपतये नमः का एक माला जाप करिए। अंगुलियों में कोई पत्थर हो तो निकाल फेंकिएगा और गायत्री मंत्र का जाप भी करते रहिएगा, जिससे द्वादश भाव को हम थोड़ा सा बल दे सकें। तो गायत्री मंत्र का जाप, ओम गंग गणपतये नमः का एक माला नहाने के बाद जाप, पत्थर निकाल फेंकिएगा और नॉनवेज हमेशा के लिए छोड़ दीजिएगा। बृहस्पति आपके लिए बहुत सुखदायक हैं। बृहस्पति चूंकि नीच के हैं, इसलिए आप सबसे अधिक प्रभावित होंगे, परेशान होंगे। 2021 ज़्यादा छीनने ना पाए, इसलिए ये उपाय अनिवार्य है। बहुत आभार आपका, अनुमति चाहेंगे आपसे, मोहब्बत यूं ही बनाए रखिएगा। थैंक यू सो मच आपके इस प्यार के लिए। नमस्कार। और हाँ, जनवरी का तोहफा पाने के लिए कॉल या व्हाट्सअप जरूर करिएगा 99102 91850 पर। नमस्कार, श्री राधे।